जय श्री कृष्णा। स्वागत है आपका सारथि त्रिशला के साथ। आज मैं जिस विषय पर आपसे बात करने आई हूँ, विषय बहुत संजीदा है। विषय ऐसा है जिसके ऊपर हर इंसान कहीं ना कहीं अटक जाता है। क्यों? क्योंकि इस विषय को लेकर हमारे पास कोई प्रमाण नहीं है। बहुत सारे लोगों के जब सारे उपाय करने के बाद, सारी दुनिया का प्रयास करने के बाद जब कोई भी रास्ता नज़र नहीं आता तो उन्हें ऐसा लगता है कि हमारे ऊपर किसी ने कुछ कर दिया है। कोई टोना, कोई टोटका हमारे जीवन में आकर इस तरीके से बैठ गया है जिसकी वजह से हमारे घर में निरंतर कलेश रहता है, हमारे जीवन की प्रगति रुक गई है, हमारे बच्चों को कहीं ऐसी टोक लग गई है जिसकी वजह से उनकी जीवन में अव्यवस्थाएं हो गई हैं, उनकी एजुकेशन अच्छी नहीं हो पाती, उनकी शादी होती है तो वो टिक नहीं पाती। बहुत से घरों में तो मैंने ऐसा देखा है कि कई कंडीशंस में दो, तीन, चार भाई बहन होते हैं, सबकी शादी होती है और सबकी ही शादी कहीं ना कहीं विफल हो जाती है, यानी कि टूट जाती है या किसी वजह से वो शादी ख़त्म हो जाती है। कई घरों में मैंने देखा है कि हमेशा आर्थिक तंगियां बहुत ज़्यादा बनी रहती हैं और जब हमें कुछ समझ नहीं आता तो हम इन सब का कारण एक ही बना लेते हैं और वो ये कि किसी ने हमारे ऊपर कुछ कर दिया है। किसी ने कुछ कर दिया है ये कैसे पता चले, किसी ने कुछ करा है तो उसका निवारण कैसे करें, वो मैं आज आपको बताने आई हूँ। अगर किसी ने कुछ कर दिया है तो इसके लिए मैंने आपके लिए एक एपिसोड पहले तैयार किया था जिसमें मैंने आपको पूरे के पूरे आपको लक्षण बताए थे कि अगर आपके घर में किसी के ऊपर कोई जादू टोना या किसी तरह का कोई टोटका हुआ है तो आप कैसे पता कर लें कि वो हुआ है। लेकिन अगर आपको पता लग गया है कि वो हुआ है तो उसका समाधान क्या कर लें, इस बात पे मैं आज चर्चा करने आपके साथ आई हूँ। आपके घर में हमेशा एक अजीब सा तनाव बना रहता है। आपके घर के इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स बहुत जल्दी जल्दी ख़राब होते हैं। आपके घर में लोग खुशी-खुशी प्रवेश करते हैं, लेकिन जाते-जाते या तो वो अपना मन ख़राब कर जाते हैं या अपनी बातों से आपके मन को मायूस कर जाते हैं। लोग हमेशा आपके सामने आपकी कमियां ही निकालने बैठते हैं। लोगों का आप और आपके परिवार के सदस्यों पे हमेशा दोषारोपण ही रहता है। आप कितना भी कर लें या आपके घर के सदस्य कितना भी कुछ कर लें, उसके बावजूद भी बरकत आपके घर में नहीं रुक पाती।
आप लोगों से ज़्यादा खर्च करने के बावजूद भी कभी आपका एप्रिसिएशन नहीं होता, आपकी प्रशंसा नहीं होती। तो कहीं ना कहीं मान के चलिए कि कुंडली में तो दोष होगा ही होगा, लेकिन साथ में आप किसी ना किसी नज़र या टोटके से भी ग्रस्त ज़रूर होंगे। आपकी कुंडली के अंदर अगर राहु लग्न में बैठा है, कुंडली के अंदर अगर मंगल राहु लग्न में बैठे हैं, कुंडली में अगर बारहवें घर के अंदर shani मंगल साथ में बैठे हैं, बारहवें घर के अंदर गुरु मंगल और shani की युति आ रही है, तो ये मान के चलिए कि आपके ऊपर किसी की बहुत गंदी वाली नज़र लग गई है। आपके घर में से अचानक से चीज़ें गायब हो रही हैं, आपके कपड़े अचानक से या तो कट जाते हैं या जल जाते हैं या चलते चलते ही फट जाते हैं, और ये निरंतर रूप से हो रहा है। अक्सर ऐसा होता है कि आप चीज़ें रखकर भूल जाते हैं, आपके साथ जो चीज़ें चल रही हैं वो कहीं ना कहीं आपको प्रभावित कर रही हैं और आप बात बात में अपनी सोच में नकारात्मकता लाते जा रहे हैं। आप अच्छा भी करने जाते हैं तो आपको चिड़चिड़ापन आता है, आपकी पूजाएं पूरी अच्छी से नहीं हो पाती हैं। तो ये सारे लक्षण हैं ये जानने के कि आपके साथ कुछ गलत तो हो रहा है। अगर ऐसे कोई सिम्टम्स आपके साथ हैं तो आपको क्या करना चाहिए। एक और बड़ा सिम्टम जो मुझे समझ में आता है इस चीज़ में, हमारी पूजा घर के अंदर बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो हमें ये संकेत देती हैं कि क्या सच में किसी ने हमारे साथ कुछ किया है। मैं आपको अपना एक अनुभव शेयर करती हूँ। मेरे एक क्लाइंट हैं जो अमेरिका में रहते हैं और अचानक से एक दिन उनका मेरे पास रात को कॉल आया और उन्होंने मुझसे कहा कि अजीब सी बात हुई त्रिशला जी, हमारे घर का एक्वेरियम एकदम से टूट गया और सारी मछलियाँ बाहर निकलकर मर गई। ये एक बहुत बड़ा संकेत था इस बात का कि उनके ऊपर कोई क्रिया तो की गई है, उनके ऊपर कोई बहुत ज़बरदस्त टोटका किया गया है। जब इस चीज़ का हम लोगों ने टेस्ट किया तो हमारे सामने रिजल्ट्स वही आए जिसका हमें अंदेशा था, हमें संदेह था। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हमारे पूजा घर से भी हमें पता चलती हैं। दिया अचानक से जलता जलता बुझ जाना, दिए का जो घी है वो ख़त्म नहीं होता और दिया बुझ जाता है। हमारे घर में रखा हुआ शंख अचानक से चटक जाता है। हमारे पूजा घर में रखा हुआ नारियल अचानक से सड़ जाता है। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हमें ये संकेत देती हैं। अजीब सी स्मेल हमें हमारे घर से आने लगती है, हमारे बदन से आने लगती है, जो ये बताती है कि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो नकारात्मक हमारे साथ में हो रहा है।
अगर ऐसा है तो इसका उपाय क्या कर लेना चाहिए? पहली बात तो मैं आपसे ये ज़रूर कहना चाहूँगी कि अगर आपको ऐसे कोई संकेत दिख रहे हैं तो आपको किसी अच्छे ज्योतिषी से सलाह लेकर ही कार्य करना चाहिए। आपको पहले ये हंड्रेड परसेंट श्योर हो जाना चाहिए कि ये ग्रहों का प्रभाव है या सच में किसी ने कुछ करा है। लेकिन आपने ये दोनों चीज़ें अगर पता कर ली हैं और आपको ये संदेह है इस बात का कि ऐसा कुछ करा है, तो आप क्या उपाय कर लें। उठाएँ कॉपी पेन और लिख लें, क्योंकि आपकी ये सारथी आज आपकी इस समस्या का समाधान देने ही आपके समक्ष आई है। पहला उपाय जो आपको करना है वो ये है, आपको शनिवार वाले दिन एक काला कपड़ा लेना है, उसके अंदर एक नींबू रखना है। नींबू को आपको नीचे से काटे बिना चार फाड़ी कर लेनी है, नीचे से जुड़ा रहना चाहिए और चार उसके अंदर कटा जाने चाहिए। उसके ऊपर हनुमान जी के हनुमान जी के ऊपर चढ़ने वाला जो सिंदूर होता है वो आप उसके ऊपर डाल दीजिए। और ऐसा करने के बाद रात्रि में नौ बजे से साढ़े नौ के बीच में आप जाकर उस कपड़े समेत उस नींबू को पीपल के पेड़ के नीचे रखाइए। साथ ही साथ में सात परिक्रमा आपको पीपल देव की करनी है और वहाँ पे खड़े होकर प्रार्थना करनी है कि जो भी अला हो, जो भी बला हो, वो मेरे सिर से उतर जाए। ऐसा कहकर आपको अपने सीधे हाथ में थोड़ा सा जल ले लेना है, अपने सिर पे से सात बार घुमाना है और उसके बाद में आपको पीपल देव पर चढ़ा देना है। ये कार्य आपको लगातार सात शनिवार करना है। ऐसा करने से आपके ऊपर आई हुई हर अला बला दूर हो जाएगी। दूसरा महा उपाय, आपको अगर लगता है कि मेरे साथ चीज़ें बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में बढ़ गई हैं तो आपको क्या करना चाहिए? आपको 22 दिन लगातार सुंदरकांड का पाठ करना चाहिए। अपने घर के अंदर एक लाल पट्टे के ऊपर आपको हनुमान जी की फ़ोटो या मूर्ति स्थापित करनी चाहिए। शनिवार या मंगलवार का दिन होना चाहिए जब से ये आप प्रारंभ करें। उनके सामने चमेली के तेल का एक दीपक डेली जलाएं और उसके बाद 22 दिन लगातार सुंदरकांड का पाठ करें। ऐसा करने से बड़े से बड़ा नज़र दोष और टोटका आपके ऊपर आया हुआ ख़त्म हो जाता है। तीसरा महा उपाय, अगर आपको लगता है कि कुछ बहुत असरदार है जो कुछ भी करने से ख़त्म नहीं हो रहा, तो आपको क्या करना चाहिए? आपको शनिवार वाले दिन पांच लौंग लेनी है, पांच नींबू लेने हैं, एक काला कपड़ा लेना है और दो पानी वाले जटा वाले नारियल लेने हैं और एक काला धागा लेना है। आपको अपने सिर से लेकर अपने पैर तक उस काले धागे को नाप लेना है। उसके बाद में दोनों नारियल को आपस में मिलाकर उस काले धागे को उनके ऊपर बांध देना है। बाकी की सारी चीज़ आप काले कपड़े के अंदर रख देंगे। उसके बाद ये सारी की सारी सामग्री आप अपने सिर पे से सात बार उसार कर बहते हुए जल में प्रवाहित कराएंगे। लौटते समय आप हनुमान जी के मंदिर जाएंगे और वहाँ से हनुमान जी के कंधे पे लगा हुआ सिंदूर आप एक दिए के अंदर, मिट्टी के दिए के अंदर अपने साथ ले आएंगे। उसके बाद सात दिन लगातार आप हनुमान चालीसा का पाठ करेंगे और उस सिंदूर को आप अपने मस्तिष्क पे धारण करेंगे।
करके देखिएगा, इन सारे उपायों से आपके ऊपर हुआ बड़े से बड़ा टोटका भी उतर जाएगा। लेकिन अगर कुछ ऐसा है जिसका तोड़ इन सब चीज़ों से नहीं हो रहा है तो आपको एक अच्छे डॉक्टर की ज़रूरत है, यानी कि आपको एक अच्छे astrologer की ज़रूरत है जो आपके लिए महा उपाय कर सके। बहुत सारी ऐसी पूजाएं होती हैं जिनसे आपके ऊपर आई हुई ये अला बला दूर हो जाती है। बस सही तरीका पता होना चाहिए और सही व्यक्ति होना चाहिए जो आपके लिए ये कार्य कर दे। चलिए आज के लिए बस इतना ही, फिर आऊँगी कुछ नया कुछ अलग लेकर। परंतु आपसे गुजारिश है, ये चैनल आपका है, ये चैनल आप लोगों के लिए बना है। आपकी ये सारथी तब तक पूर्ण नहीं होती जब तक आप उसके साथ जुड़े नहीं होते। आप हमसे और क्या अच्छी अच्छी चीज़ें चाहते हैं, इस बारे में आप कमेंट बॉक्स में सुझाव ज़रूर दीजिएगा। और नए टॉपिक्स जिन पर आप हमसे बात करना चाहते हैं, जिन समस्याओं पर आप चाहते हैं कि हम यहाँ पर आकर आपको डिटेल में चर्चा कर कर बताएं, उस बारे में भी आप हमें ज़रूर बताइए। आपको हमारी बातें कैसी लगती हैं ये भी आप हमें ज़रूर बताइएगा। मैं फिर आऊँगी, तब तक के लिए मुस्कुराते रहिएगा, रिश्तों में मजबूती बना के रखिएगा, अपने सारथी के साथ यूं ही जुड़े रहिएगा, प्यार देते रहिएगा, प्यार लेते रहिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। मेरे चैनल को Subscribe करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। जल्द आऊँगी मैं। जय श्री कृष्णा।